Hello lovely ladies, welcome to my channel Pregnancy में blood sugar level control में होना बहुत ही जरूरी होता है क्योंकि अगर ये control में नहीं हुआ और बढ़ी हुई मात्रा में आपकी blood में रहा तो इसका नुकसान आपको भी और गर्व में पल रही बच्चे को भी काफी हो सकता है तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगे कि pregnancy के दौरा normal blood sugar levels कितने होने चाहिए तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देवी के कई बार ऐसा होता है कि जिन महिलाओं को पहले कभी diabetes की शिकायत नहीं रही यानि कि उनके blood sugar levels हमेशा normal रहे हैं उनके साथ ऐसा हो सकता है कि pregnancy के दौरान यान कि जब वो pregnant होती है तो blood sugar levels बहुत बढ़ जाते हैं और delivery होने के बाद बच्चे की delivery होने के बाद ये जो sugar levels है ये अपने आप normal आ जाते हैं यानि कि उन्हें pregnancy के दौरान diabetes हो जाती है तो इसको gestational diabetes कहा जाता है अब इसके गर्वती महिला के उपर भी pregnant lady के उपर भी और गर्व में पल रहे बच्चे के उपर भी बहुत जादा बुरा असर इसका पढ़ता है इस पे मैं एक वीडियो पूरा बना चुकी हूँ कल ही मैंने पोस्ट किया था उसका लिंक मैं आपको description में दे दूँगी उसमें मैंने आपको gestational diabetes के लक्षन भी बताये हैं यानि कि क्या symptoms होते हैं अगर आपको pregnancy में diabetes हो गई है और साथ ही ये भी बताया है कि इसका बुरा असर आपके बच्चे पर और आपकी खुद की सिहत पर क्या पढ़ता है तो इस वीडियो का link आपको description में मिल जाएगा आप वहाँ देख सकते हैं बाद में तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे mainly blood sugar levels कितने होने चाहिए pregnancy के दौरान तो क्या होता है कि generally आपकी जो routine tests होंगे और जो लक्षन मैंने अपने पिछले वीडियो में बताये हैं आपको जो आते हैं इस condition में उनसे आप एक suspect कर सकती है कि आपको कहीं gestational diabetes तो नहीं है उसके इलावा आपका pregnancy में शुरुआत में भी कुछ routine tests होते हैं जैसे कि आपका urine test होगा आपकी urine में glucose level भी check किया जाता है तो अगर वो बढ़ा हुआ मिलता है तो उससे भी ये suspicion होता है कि आपको कहीं gestational diabetes तो नहीं है अब इसका proper diagnosis बनना बहुत जरूरी होता है और properly आपकी blood sugar levels को pregnancy के दौरान monitor करना जरूरी होता है ये आप जो मेरा पिछला वीडियो है जिसका link description में है उसको देखके अच्छी तरीके से समझ जाएंगी कि कितनी ये serious condition हो सकती है अगर pregnancy के दौरान आपके blood sugar levels जो हैं वो control में नहीं है अब इसके लिए क्या होता है कि जादा तर महिलाओं में जो gestational diabetes होती है वो develop होती है 24th week से 28th week of pregnancy में यानि कि जो pregnancy का आपका 6 महीना होता है 6 महीने से लेके 7 महीने तक ये जादा तर इसका develop होने का time होता है तो generally जो screening करी जाती है gestational diabetes के लिए वो इनी महीनों में करी जाती है हलाकि अगर आपका high risk है gestational diabetes होने का यानि कि अगर आपका high risk कब होता है कि आपको gestational diabetes होने के chances जादा है अगर आपकी family में किसी immediate family member को diabetes की शिकायत है तो आपके थोड़े chances बढ़ जाते हैं इसके अलावा अगर आपकी पिछली pregnancy में ऐसा हुआ है कि आपका जो baby हुआ है वो 4 kg यानि कि 4 kg या इस जादा वजन का हुआ है या फिर आपको पहले miscarriages हुए हैं बहुत क्योंकि blood sugar level बड़े होने की वज़े से miscarriage भी हो सकता है तो इस तरीके के कुछ conditions हैं जिसमें कि आपका risk factor जो होता है pregnancy में diabetes develop करने का वो जादा हो जाता है तो अगर ऐसा है तो पहले भी ये test करके confirm किया जा सकता है कि आपकी gestational diabetes तो नहीं है पर generally जो screening करी जाती है महिलाओं की वो छटे और साथवे महिने के बीच में करी जाती है तो इसके लिए एक test होता है oral glucose tolerance test अब इस test के द्वारा जो result आता है उससे ये decide किया जाता है कि gestational diabetes है की नहीं है तो इसके लिए पहले तो आपका fasting blood sugar जो है वो measure किया जाता है उसके लिए test होता है आपका blood sample लिया जाएगा fasting के बाद इसके बाद फिर आपको glucose का एक solution पिलाया जाता है उसके एक घंटे के बाद फिर से आपका blood sample लिया जाएगा और उसके भी एक घंटे बाद, यानि कि जो आपने glucose का solution पिया है, उसके दो घंटे बाद फिर से एक sample लिया जाएगा, तो ये जो तीन test होंगे आपके, यानि कि एक fasting वाला जो आपका level होगा glucose का, एक घंटे बाद जब आपने glucose का solution पिया है, उसके एक घंटे बाद जो level कि दो घंटे बाद जो आपका level आएगा glucose का, ये तीन जो values हैं, ये important होती है, इन मेंसे एक भी value अगर आपकी बढ़ी हुई निलती है, तो आपकी gestational diabetes की diagnosis वहाँ पे बनती है, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, कि आपका जो fasting वाला जो blood sugar level आना चाहिए, वो कितना आना चाह है, तो आपकी महाँ पे gestational diabetes की diagnosis बनेगी, और अगर आपका जो, अब बात कर लेते हैं, आपका जो next, जो one hour के बाद, यानि कि एक घंटे के बाद वाला जो level है glucose solution लेने के एक घंटे के बाद, वो level आपका 180 या उससे जादा है, अगर 180 mg per dl, या उससे जादा अगर आया है, त तीसरा जो value आपकी आएगी वो है glucose solution लेने के दो घंटे बाद, ये value आपकी 153 या 153 mg per dl से ज्यादा है, तो आपकी gestational diabetes की वहाँ पे diagnosis बनेगी, तो ये जो तीन levels हैं, ये आपके fasting वाला 92 से कम होना चाहिए, आपका एक घंटे बाद वाला जो level है, वो 180 से कम होना चाहिए, औ और दो घंटे बाद वाला जो level है, वो 153 से कम होना चाहिए, तो ये चीज़े होती है, और इसकी जो importance है pregnancy में blood glucose levels की, ये जो मैंने आपको वीडियो बताया जिसके बारे में, जो मैंने कल पोस्ट किया था, वो आप जरूर देख लें, description में उसका link है, इसका क्या बुरा असर आपके उपर और बेबी के उपर होता है, और इसकी लक्षन क्या है, मतलब किन symptoms से आप ये समझ सकती है, कि आपको शायद gestational diabetes तो नहीं है, तो ये वीडियो का link description में है, आप देख लीजेगा, अगर आपको मुझसे कोई भी सवाल पूछना है, तो आप comment section में मुझसे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, कुछ काम का लगा है, यूसफुल लगा है, तो आप इस वीडियो को like कर सकती है, और मेरे चैनल को subscribe कर सकती है, मैं अपने चैनल पे pregnancy से related videos ही बनाती हूँ, साथ ही में birth control यानि की contraception के उपर भी काफी videos आपको मेरे चैनल पे मि लेंगे, तो अगर आप चाहें, तो चैनल को visit करके कुछ वीडियो अपने interest के देख सकती है, मैं आप से मिलूंगे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और बेबी का भी ख्याल रखिए